स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों अगर हम एक पोर्टफोलियो बनाते हैं और एक स्ट्रॉन्ग पोर्टफोलियो बनाकर monthly बेसिस पर हम ज़्यादा नहीं, अगर तीन फंड के अंदर हर एक फंड में सिर्फ तीन सौ रुपये Per Fund के अंदर पैसे को निवेश करते हैं और हमारा एक बड़े फंड बनाने का टारगेट है, तो दोस्तों यहाँ पर आपके पास mutual fund प्लान में एक बेहतरीन ऑप्शन मौजूद है, जहाँ पर आप monthly बेसिस पर अगर थोड़े से पैसे भी डालते हैं और आपको एक बड़े फंड बनाने का टारगेट है तो फिर आप कम पैसे डालकर भी पूरा कर सकते हैं। अब आपको तीन फंड के अंदर कुल मिलाकर नौ सौ रुपये डालने हैं, यानी हर एक फंड के अंदर सिर्फ तीन सौ रुपये, और इसी पैसे से यानी इस कम पैसे से भी आप पाँच करोड़ रुपए से ज़्यादा का फंड बना सकते हैं। क्योंकि अगर हम किसी सिंगल फंड में पैसे को निवेश करते हैं तो फिर रिस्क थोड़ा बढ़ जाता है, लेकिन अगर हम एक पोर्टफोलियो बनाकर पैसे को डालते हैं तो तीन फंड के अंदर पैसे को डालने से हमें ये बेनिफिट मिलता है कि अलग-अलग रिस्क वाले फंड हम पिक करते हैं और लॉन्ग टाइम में इन फंड में हमें एक अच्छी ग्रोथ मिल जाती है। और दोस्तों म्यूचुअल फंड्स के अंदर सबसे बेहतरीन तरीका भी यही होता है कि आप हर एक फंड के अंदर पैसे को डालें, जिससे होता यह है कि किसी एक सेक्टर के अंदर अगर अभी ग्रोथ है और आने वाले टाइम में अगर दूसरे सेक्टर के अंदर ग्रोथ मिलती है और पहले सेक्टर के अंदर ग्रोथ कम है, तो यहाँ पर आपका पैसा बैलेंस हो जाता है और आपको एक स्टेबल रिटर्न मिल पाता है। जैसे आपने देखा होगा कि पिछले एक डेढ़ साल से स्मॉल कैप और मिड कैप के अंदर ज़्यादा ग्रोथ थी, जबकि लार्ज कैप फंड्स ने कम परफॉर्मेंस दी थी। इसी तरह अगर हम अभी की बात करें तो लार्ज कैप फंड अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, जबकि मिड कैप और स्मॉल कैप के अंदर प्रेशर है। इसी तरह जब भी आप पैसे को निवेश कर रहे हैं mutual fund प्लान के अंदर, तो फिर आप एक स्ट्रॉन्ग पोर्टफोलियो बनाकर पैसे को निवेश करें। इससे बेनिफिट यही मिलता है कि आप शॉर्ट टर्म में भी एक अच्छा फंड बना पाते हैं और लॉन्ग टाइम में भी आपके पास एक बड़ा फंड होता है। क्योंकि mutual fund प्लान के अंदर अगर आपको लाखों रुपए निवेश नहीं करने हैं, बल्कि आप monthly बेसिस पर थोड़े बहुत पैसे डालते हैं और उसी से आपका टारगेट बड़े फंड बनाने का है, तो फिर आपको एक अच्छे फंड पिक करने चाहिए। आज हम इस वीडियो में nippon india के तीन बेस्ट फंड की बात करेंगे। और दोस्तों ये अलग-अलग कैटेगरी के फंड हैं, इनमें अलग-अलग रिस्क है और रिटर्न भी इनमें अलग-अलग आपको मिला है। अब आपको इन तीन फंड के अंदर पोर्टफोलियो बनाना है और हर एक फंड के अंदर सिर्फ तीन सौ रुपये का निवेश करना है। और अगर आप monthly बेसिस पर इतने पैसे डालते हैं तो इन तीन फंड के अंदर ही आप पाँच करोड़ बहत्तर लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम पूरी डिटेल समझेंगे और कैलकुलेशन के साथ भी जरूर देखेंगे, लेकिन उससे पहले एक रिक्वेस्ट आपसे जरूर रहेगी, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब दोस्तों इन तीन फंड में सबसे पहला फंड हमने जो पिक किया है यह है दोस्तों nippon india का स्मॉल कैप फंड। अब स्मॉल कैप फंड के अंदर रिस्क जरूर है, लेकिन यहाँ पर अगर रिटर्न की बात करते हैं तो स्मॉल कैप फंड ने पिछले हमें दो तीन साल से काफी अच्छा रिटर्न दिया है, जिसकी वजह से इस फंड के अंदर भी अगर हम एनुअलाइज रिटर्न की बात करते हैं तो 27.97% का एनुअलाइज रिटर्न है। लेकिन अगर हम पिछले पाँच साल की बात करें तो फंड में 39% का रिटर्न, लास्ट थ्री ईयर में 29%, लास्ट वन ईयर में 47% और सिक्स मंथ में इस फंड के अंदर हमें 22.48% से ज़्यादा का रिटर्न मिला है। देखिए दोस्तों अभी मार्केट के अंदर एक करेक्शन है, इसका फायदा आप ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर अभी भी एनएवी के प्राइस में एक करेक्शन है, जिसका बेनिफिट अगर आपको लेना है तो यहाँ से आप पैसे निवेश करना स्टार्ट कर सकते हैं और इसका बेनिफिट भी आपको मिल जाएगा। यानी हम nippon india के साथ पोर्टफोलियो बनाते हैं तो इस फंड को हम जरूर पिक कर सकते हैं।
दोस्तों सेकंड फंड हमने जो पिक किया है यह है nippon india का growth fund. Mid cap category का ये काफ़ी बेहतरीन फंड है और दोस्तों जब से ये फंड स्टार्ट हुआ है तब से लेकर अब तक भी इस फंड ने हमें काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर हम फंड के एनुअलाइज रिटर्न की बात करते हैं तो दोस्तों यह है 20.50% का, लेकिन अगर हम पिछले पाँच साल की बात करें तो फंड में 32.66% का रिटर्न, लास्ट थ्री ईयर में 26.29% का रिटर्न, लास्ट वन ईयर में 53% और सिक्स मंथ में इस फंड के अंदर हमें 23.64% का कंपाउंड रिटर्न मिला है। यानी कि दोस्तों इस mutual fund प्लान के अंदर भी अगर हम पोर्टफोलियो बनाकर पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ से इस फंड में भी हमें एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है और अभी तक भी इस फंड ने हमें रिटर्न काफ़ी अच्छा दिया है। अब दोस्तों दोनों को बैलेंस करने के लिए हमने एक फंड पिक किया है जो है nippon india का फ्लेक्सी कैप फंड। और दोस्तों यहाँ पर पोर्टफोलियो में स्मॉल कैप, मिड कैप और लार्ज कैप कैटेगरी तीनों तरह के स्टॉक शामिल हैं, जिसकी वजह से फंड का पोर्टफोलियो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और अगर हम रिटर्न की बात करते हैं तो फंड में रिटर्न हमें काफ़ी अच्छा मिला है। फंड का एनुअलाइज रिटर्न 20% से ज़्यादा है। लेकिन अगर हम पिछले तीन साल की बात करें तो फंड में 18% का रिटर्न है। एक साल में इस फंड ने 36% और छः महीने में फंड के अंदर हमें 17% से ज़्यादा रिटर्न मिला है। यानी कि इस mutual fund प्लान के अंदर अगर हम रिटर्न की बात करते हैं तो ये भी काफ़ी अच्छा है और यहाँ पर रिस्क कम है उन दोनों फंड के मुकाबले। अब दोस्तों यहाँ पर हमें कैसे पैसे निवेश करने हैं, कैसे हमारा पैसा बढ़ता है, इसे भी एक बार हम ज़रूर चेक करते हैं। तो दोस्तों ये हमारे पास एक mutual fund का एस आई पी कैलकुलेटर। अब यहाँ पर हर एक फंड के अंदर हम तीन सौ रुपये का निवेश करते हैं, कुल मिलाकर नौ सौ रुपये तीन फंड के अंदर डालते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर एवरेज रिटर्न अगर हम फंड के साथ तीनों फंड में मिलाकर चौबीस परसेंट का एक्सपेक्ट करते हैं। यहाँ पर अगर हम स्टार्टिंग पैसे को निवेश करने का टारगेट रखते हैं सिर्फ छः साल का, तो छः साल में चौंसठ हज़ार आठ सौ रुपये का निवेश करके हम एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे, अस्सी हज़ार दो सौ छियानवे रुपये का रिटर्न हमें मिल जाएगा। लेकिन अगर हम पैसे को डालते हैं बारह साल के लिए तो फिर हम एक लाख उनतीस हज़ार छः सौ रुपये का निवेश करके सात लाख अड़तालीस हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और छः लाख उन्नीस हज़ार का रिटर्न। लेकिन अगर हम पैसे को डालते हैं दोस्तों अट्ठारह साल तक के लिए तो फिर हम एक लाख चौरानवे हज़ार चार सौ रुपये का निवेश करके इस दमदार फंड के अंदर बत्तीस लाख इकसठ हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और तीस लाख छियासठ हज़ार का रिटर्न। दोस्तों अगर हम पैसे को डालते हैं यहाँ पर चौबीस साल तक के लिए तो फिर हम दो लाख उनसठ हज़ार दो सौ रुपये का निवेश करके कुल एस I P के थ्रू यहाँ से एक करोड़ सैंतीस लाख रुपए का फंड बनाएंगे और एक करोड़ चौंतीस लाख का रिटर्न। और दोस्तों अगर हम पैसे को डालते हैं तीस साल तक के लिए तो फिर हम तीन लाख चौबीस हज़ार रुपये का निवेश करेंगे एस I P के थ्रू और इससे हमारे पास पाँच करोड़ बहत्तर लाख रुपए का एक बड़ा फंड होगा और पाँच करोड़ अड़सठ लाख का रिटर्न। यानी यहाँ पर अगर हमें पैसे को निवेश करना है तो दोस्तों हम एक बड़ा फंड भी आसानी के साथ बना सकते हैं। और दोस्तों अगर हम तीन फंड की कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स की बात करते हैं और इसमें हम अपने पहले फंड यानी कि nippon india के स्मॉल कैप फंड की बात करते हैं तो दोस्तों इस फंड के जो एनएवी का प्राइस है वो अभी है दो सौ एक रुपये का। यानी कि आप जो भी पैसा निवेश कर रहे हैं, जो भी करंट एनएवी का प्राइस होता है, इस प्राइस के हिसाब से हमें यूनिट मिल जाती है और इसी पर हम प्रॉफिट एंड लॉस ट्रैक कर सकते हैं। रेटिंग की बात करें तो शानदार फाइव रेटिंग है।
बासठ हज़ार दो सौ उनसठ करोड़ रुपए फंड का यूएम है, यानी यहाँ पर लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पैसा निवेश किया है और nippon india का ये काफ़ी बेहतरीन फंड भी है। फंड के अंदर मंथली बेसिस पर आप कम से कम सौ रुपये मंथली से निवेश कर सकते हैं, बाद में से आप टॉप अप ऑप्शन से बढ़ा सकते हैं और एसआईपी आप मंथली, क्वार्टरली या फिर हाफ ईयरली बेसिस पर भी कर सकते हैं। दोस्तों इस फंड का पोर्टफोलियो काफ़ी बड़ा है, कुल मिलाकर दो सौ उन्नीस बेहतरीन कंपनी है फंड के पोर्टफोलियो में जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। इसमें अगर हम बेहतरीन कंपनी की बात करें जो फंड के टॉप होल्डिंग में शामिल है, इसमें H D F C bank, Tube Investment, Multi Commodity Exchange of India, Voltamp Transformer, Apar Industry, Kirloskar, यानी कि दोस्तों बेहतरीन कंपनी जिनके अंदर लगातार हमें ग्रोथ काफ़ी शानदार मिली है और आने वाले टाइम में भी यहाँ पर हमें एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं अपने nippon india के ग्रोथ फंड की, तो यहाँ पर इस फंड के एनएवी नेट एसेट वैल्यू का जो प्राइस है वो है चार हज़ार पाँच सौ अट्ठावन रुपये का। यहाँ पर जो भी पैसा आप निवेश कर रहे हैं तो करंट एनएवी के प्राइस से आपको यूनिट मिल जाती है। रेटिंग भी फंड की काफ़ी बढ़िया है, फोर पैंतीस हज़ार करोड़ रुपये से ज़्यादा फंड का यूएम भी है, काफ़ी लगातार ये यूएम बढ़ रहा है और फंड के अंदर इसमें भी आप एसआईपी के थ्रू सौ रुपये और लमसम में पाँच हज़ार तक आप डाल सकते हैं। दोस्तों इस फंड की होल्डिंग में कुल मिलाकर 94 कंपनी है। इसमें अगर हम बेहतरीन कंपनी की बात करें जिनमें फंड के ज़्यादातर पैसे को निवेश किया गया है, इसमें Cholamandalam finance holding company, power finance corporation, Voltas limited, Fortis health care, the federal bank और बीएसई लिमिटेड, यानी यहाँ पर पोर्टफोलियो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है जिसमें पैसे को निवेश किया गया है और यहाँ से आपको आने वाले टाइम में भी एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। दोस्तों अगर हम अपने थर्ड फंड की बात करते हैं जो nippon india का फ्लेक्सी कैप फंड, तो यहाँ पर दोस्तों एनएवी का जो प्राइस है वह है अट्ठारह रुपये। फंड की रेटिंग की बात करें तो शानदार फोर रेटिंग है, आठ हजार सात सौ उनतालीस करोड़ रुपए फंड का यूएम है। फंड के अंदर एसआईपी में सौ रुपये निवेश कर सकते हैं और लमसम में इस फंड के अंदर आप पाँच हजार रुपये तक डाल सकते हैं। दोस्तों इस फंड के पोर्टफोलियो की बात करें तो 98 स्टॉक है फंड के पोर्टफोलियो में। टॉप होल्डिंग की बात करें तो H D F C bank, I C I C bank, Larsen and Toubro, Infosys, यानी यहाँ पर लार्ज कैप कैटेगरी की ज़्यादातर टॉप होल्डिंग कंपनी में है, टॉप होल्डिंग कंपनी है, लेकिन यहाँ पर दोस्तों अलग अलग कैटेगरी में भी पैसे को निवेश किया गया है जिसकी वजह से फंड ने रिटर्न काफ़ी अच्छा दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर हम एक स्ट्रॉन्ग पोर्टफोलियो बनाते हैं और पैसे को निवेश करते हैं। तो यहाँ पर हम हर एक फंड के अंदर सिर्फ तीन सौ रुपये का निवेश करके भी चौबीस हजार रुपये का निवेश करके पाँच करोड़ बहत्तर लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप जरूर बताइए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।